Law of conservation of mass जो है बच्चों अपना सबसे बेसिक लॉ है, जो कि हम जो है बचपन से पढ़ते हुए आते हैं, नाइन्थ टेंथ के अंदर भी इसको जो है पढ़ा जाता है, बिकॉज ये एक ऐसी चीज है जिसको जो है हम डिनाई नहीं कर सकते। ये हमारा एक अटूट सत्य से जैसा जो है अपने को नजर आता है। क्या होता है law of conservation of mass कि देखो अगर हमारे पास कोई भी रिएक्शन होती है तो उस रिएक्शन के अंदर हमारे पास जितना रिएक्टेंट्स का मास कंज्यूम होता है उतना ही प्रोडक्ट्स का जो है अपने पास मास क्रिएट होता है। ये अपने पास होता है law of conservation of mass. इसको दूसरी तरीके से बोले तो हमारे पास किसी भी केमिकल रिएक्शन में ना तो मास जो है क्रिएट हो सकता है ना हमारे पास डिस्ट्रॉय हो सकता है। वो हमारे पास क्या करता है कि आपका एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जो है चला जाता है। So this is again law of conservation of mass. So यहां पर अगर हम बात करते हैं बच्चों किस तरीके से आप अगर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को कंबाइन करते हैं उससे H2O क्रिएट होता है। एंड अंडरस्टैंड दिस, अगर हमारे पास यहां पर हाइड्रोजन की बात करी जाए, सपोज हम इसको वेट की टर्म्स में लिखना चाहें तो इफ वी टेक कि भाई हमारे पास हाइड्रोजन के जो है वो 4 ग्राम है और ऑक्सीजन के जो है वो हमारे पास 32 ग्राम है, ठीक है, तो हमारे पास जो प्रोडक्ट बनना चाहिए वो कितना बनेगा? प्रोडक्ट जो है वो हमारे पास इनका कॉम्बिनेशन टोटल मिला के जो है 36 ग्राम जो है वो क्रिएट हो जाएगा। तो जो यहां पर रिएक्टेंट्स कंज्यूम हुए उनका टोटल मास 4 प्लस 32 है, जो हमारे पास यहां पर प्रोडक्ट्स जो है बने वो हमारे पास कितना हुआ, वो हमारे पास हो गया यहां पर 36 gram. So this is your law of conservation of mass. ठीक है जी, ये बात जो है यहां पर क्लियर है। आगे बढ़ा जाए। अच्छा एक और चीज कि भाई यहां पर ये किसने दिया था, एंटोइन लेवोसियर ने। और ये जो अपने पास law of conservation of mass है बच्चों, ये ध्यान रखना केमिकल रिएक्शंस पे तो अप्लाई होता है, बट ये कहां पर अप्लाई नहीं होगा, ये न्यूक्लियर रिएक्शंस पे अप्लाई नहीं होगा। न्यूक्लियर रिएक्शंस हमारे पास ऐसी रिएक्शंस होती हैं जिसमें मास जो है वो आपका एनर्जी में कन्वर्ट हो सकता है, बट ये चीज केमिकल रिएक्शन में नहीं होती है। तो law of conservation of mass जो है ये हमारे पास बच्चों सिर्फ केमिकल रिएक्शन पे जो है वो लगाया जाता है। इसके पीछे से क्वेश्चन कर लेते हैं जल्दी से। देखो क्वेश्चन में है 4 gram of hydrogen reacts with some oxygen to make 36 gram of water, then amount of oxygen use जो है अपने पास कितना होना चाहिए। जल्दी से जो है based on law of conservation of mass बताओ बच्चों यहाँ पर कि ऑक्सीजन जो है वो कितना यहाँ पर कंज्यूम होगा। एज यू कैन सी कि हमने इसकी कैलकुलेशन जो है वो अभी अभी करी थी, और कैलकुलेशन जो है उसके अंदर क्या लिखना है, सबसे बेसिक चीज अपने को सबसे पहले लिखनी आनी चाहिए कि किस तरीके से हम यहाँ पर law of conservation of mass को एक्सप्रेस करेंगे। तो हम बोलेंगे कि भाई यहां पर जो है amount of reactant consume, amount of reactant consumed should be equal to amount of product produced. ठीक है जी। तो देखो हमें ये बोला जा रहा है कि यार जब रिएक्शन हो रही है तो रिएक्शन के अंदर हमारे पास 36 ग्राम ऑफ वाटर जो है वो प्रोड्यूस हो रहा है, और रिएक्टेंट्स जो है बच्चों अपने पास कौन-कौन से हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। हाइड्रोजन के अपने को कितना दिया हुआ है, 4 ग्राम दिया हुआ है, और हमसे पूछा हुआ है कि भाई जो वेट ऑफ ऑक्सीजन यहां पर होगा वो कितना होगा। तो ऑब्वियसली अपने पास यहां पर कितना निकल के आना चाहिए, ये हो जाएगा हमारे पास 36 माइनस 4 दैट इज 32 ग्राम। ये अपने पास यहां पर जो है करेक्ट आंसर निकल के आ रहा है। ये हमने सबमिट कर दिया, अपने पास करेक्ट आंसर जो है ये निकल के आएगा। चलिए आपके पास जो है बच्चों यहाँ पर पूरा का पूरा सोल्यूशन जो है वो भी मैंने दिया हुआ है, तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि जैसे सोल्यूशन जो है वो हमें कहाँ मिलेगा। पूरा का पूरा सोल्यूशन जो है वो आपको यहाँ पर अवेलेबल है।
Keep imbibing. We believe in you.